टीम इंडिया के पूर्व कप्तान विराट कोहली इस वक्त आलोचकों के निशाने पर हैं। लगातार विराट कोहली की फॉर्म को लेकर तमाम दिग्गज खिलाड़ी उन पर निशाना साध रहे हैं। हाल ही में भारत के पूर्व कप्तान कपिल देव ने भी विराट कोहली को लेकर बड़ी बात कही थी। उन्होंने कहा था कि विराट कोहली की टी ट्वेंटी फॉर्म साथ ही ऑल फॉर्मेट की फॉर्म इस वक्त चिंता का विषय है और विराट कोहली को टीम इंडिया से बाहर किया जा सकता है। कई युवा खिलाड़ियों को विराट कोहली की जगह मौका दिया जा सकता है। साथ ही इसके बाद वसीम जाफर ने भी विराट कोहली की फॉर्म को लेकर बड़ी बात कही थी। उन्होंने कहा था कि विराट कोहली रन नहीं बनाते हैं तो आप टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से भी विराट कोहली को बाहर कर सकते हैं, क्योंकि विराट कोहली का बल्ला बिल्कुल खामोश है। आपको बता दें कि भारत के पूर्व कप्तान और स्टार बल्लेबाज विराट कोहली इंटरनेशनल क्रिकेट में अपनी फॉर्म से जूझ रहे हैं। उनके बल्ले से आखिरी शतक साल 2019 में नवंबर के महीने में आया था। इसके बाद से विराट कोहली एक भी शतक नहीं लगा सके हैं। टेस्ट, टी ट्वेंटी और ओडीआई में लगातार विराट कोहली का बल्ला नहीं चल पा रहा है और इसी को लेकर लगातार दिग्गज खिलाड़ी विशेषज्ञ विराट कोहली को राय और मशवरा दे रहे हैं। हाल ही में इन सभी बातों का जवाब रोहित शर्मा ने दिया था। भारत के कप्तान रोहित शर्मा ने विराट कोहली की फॉर्म को लेकर पूछे गए सवाल पर कहा था कि विराट कोहली बहुत अच्छे खिलाड़ी हैं, उनके आंकड़े बताते हैं कि वह कितने बड़े खिलाड़ी हैं। रोहित शर्मा ने साफ किया था कि विराट कोहली को टीम इंडिया से बाहर नहीं किया जा सकता है, उनके आंकड़े उन्हें टीम में जगह देने के लिए पूरी तरीके से उनके पक्ष में है। साथ ही रोहित शर्मा ने कहा था कि जो लोग बाहर से सलाहें दे रहे हैं उन्हें नहीं पता कि टीम के अंदर क्या हो रहा है। टीम एक अलग तरीके से, एक अलग सोच से बनती है और खिलाड़ियों को कमबैक किया जाता है। खिलाड़ी को एक दो सीरीज खराब नहीं बनाती है। खिलाड़ी कब फॉर्म हासिल कर ले ये किसी को नहीं पता। हर खिलाड़ी के जीवन में उतार चढ़ाव होता रहता है, कभी फॉर्म अच्छी होती है तो कभी खराब होती है। अब बीसीसीआई अध्यक्ष सौरव गांगुली ने भी रोहित शर्मा का समर्थन किया है। आपको बता दें कि बीसीसीआई अध्यक्ष सौरव गांगुली ने विराट कोहली के प्रदर्शन के लिए उम्मीद जताई है। साथ ही उन्होंने कहा है कि विराट कोहली एक अलग खिलाड़ी हैं, उन्होंने कई अलग बड़े स्टैंडर्ड सेट किए हैं और हम सभी को उम्मीद है, मुझे उम्मीद है कि विराट कोहली जल्द ही अपनी फॉर्म में वापसी करेंगे, बेहतर प्रदर्शन टीम इंडिया के लिए करते हुए नजर आएंगे। विराट कोहली के नंबर्स देखिए, यानी कि उनके आंकड़े देखिए किस तरीके से शानदार और कितने बेहतरीन है। उनके नंबर्स बताते हैं कि उनके अंदर कितनी क्वालिटी और कितना बेहतर खेल है। साथ ही ऐसे नंबर्स बिना क्षमता और बिना क्वालिटी के हासिल नहीं किए जाते हैं। आपको बता दें कि हाल ही में टेस्ट क्रिकेट में फेल होने के बाद विराट कोहली छह साल बाद टॉप टेन खिलाड़ियों की सूची से भी बाहर हो गए। इसके अलावा भारत और इंग्लैंड के बीच इस वक्त ओडीआई सीरीज चल रही है। इस दौरान विराट कोहली चोट का सामना कर रहे हैं। आपको बता दें कि इंग्लैंड के खिलाफ खेले गए तीसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में विराट कोहली को ग्रोइन की मांसपेशियों में खिंचाव आ गया था। इसके बाद वह पहले वनडे से बाहर हो गए थे और ऐसे में विराट कोहली अब दूसरे और तीसरे वनडे में वापसी करेंगे, इसकी कम ही उम्मीद जताई जा रही है। क्या कुछ आपकी राय है, कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और वन इंडिया को जरूर सब्सक्राइब करें। नमस्कार।